Hello dear students, मैं हूं jp singh और आप देख रहे हैं chemistryguru चैनल। ये हमारी लेक्चर टेन है B.Sc 2nd year inorganic chemistry से। यूनिट टू हम पहले पढ़ चुके हैं, इसमें हमने फिनिश कर लिया है। अब हम पढ़ रहे हैं यूनिट फर्स्ट ट्रांजिशन एलिमेंट्स। और यूनिट टू का जो हमारा ये लेक्चर है, वैसे तो ये टू लेक्चर है यूनिट टू का, इसका सॉरी यूनिट फर्स्ट का, और बुक का जो है हमारा ये टेंथ वाला लेक्चर है। ठीक है, तो अब हम पहले ये समझते हैं हमने कल क्या पढ़ा था। ठीक है, <clears throat> थोड़ा सा एक बार ध्यान कर लेते हैं। ठीक है, तो जो हमने कल पढ़ा था, कल हमने पढ़ा था d-block_elements. ठीक है, कल हमने क्या पढ़े हैं, d-block एलिमेंट। ठीक है, और ये हमारा क्वेश्चन शुरू हुआ हुआ है, ये हमने कंप्लीट नहीं करा है। कल हमने क्या पढ़ लिया था, कल हमने एक तो इसकी डेफिनेशन पढ़ ली थी। ठीक है, एक तो हमने इसकी डेफिनेशन पढ़ी थी, और जो दूसरा हमने पढ़ा था वो हमने पढ़ी थी इसकी सीरीज। ठीक है, एक हमने इसकी डेफिनेशन पढ़ी थी और दूसरा हमने इसका क्या पढ़ा था, हम सीरीज। और इनके साथ साथ ही एक हमने इसकी हेडिंग भी पढ़ ली थी। वो हमारी हेडिंग क्या थी, वो हमारी हेडिंग थी इसमें इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। ठीक है, ये भी हमने इसमें पढ़ लिया था, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। ठीक है, ये हम इसमें पढ़ चुके हैं। ठीक है, कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है, ये हम पढ़ चुके हैं। इसमें डेफिनेशन हमने क्लियर कर ली थी, इसकी सीरीज भी हम इसके पढ़ चुके हैं, और जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है वो भी हम इसका पढ़ चुके हैं। अब डेफिनेशन में हमने इसकी क्या क्लियर करा था, डेफिनेशन में हमने इसमें क्लियर करा था कि डी ब्लॉक्स एलिमेंट्स किन्हें कहेंगे, या फिर जो हमारे पास में ट्रांजिशन एलिमेंट्स थे किन्हें कहेंगे। तो मैंने आपको बताया था कि जो डी ब्लॉक्स एलिमेंट्स होते हैं इन्हें हम क्या बोल देते हैं, ट्रांजिशन एलिमेंट्स। ठीक है, इन्हें हम क्या बोल देते हैं, ट्रांजिशन एलिमेंट। ठीक है, याद रखिएगा, इन्हें हम ट्रांजिशन एलिमेंट बोल देते हैं। अब मैं आपको वहाँ यह भी समझा चुका था कि जो ट्रांजिशन एलिमेंट्स हैं वे d-block होते हैं। प्रत्येक ट्रांजिशन एलिमेंट्स क्या होगा, एक d-block एलिमेंट होगा, या ट्रांजिशन मेटल बोल दीजिए आप यहाँ इसे एलिमेंट की जगह। ठीक है, ये सब मेटल्स ही होते हैं, मेटल्स भी बोल सकते हैं। तो मैं आपको ये समझा रहा था कि जो ट्रांजिशन एलिमेंट्स होते हैं वे सभी क्या होते हैं, d-block elements. मगर मैंने आपको साथ साथ ये भी कहा था कि ये ज़रूरी नहीं है कि अगर d-block होगा तो वे फिर ट्रांजिशन एलिमेंट्स होगा ही होगा। क्यों? क्योंकि जब इनकी सीरीज़ का जो लास्ट का, जो बिल्कुल सबसे एंड का जो एलिमेंट्स होता है, जो मेटल्स होती है, वो ट्रांजिशन एलिमेंट्स नहीं होती है, जबकि क्या होती है, वह एक d-block एलिमेंट होती है। ठीक है, d-block तो होगी मगर वह ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं होगी। ठीक है, इसी टाइप से हमारा सी डी भी था। सी डी भी क्या था, d-block है मगर ट्रांजिशन नहीं है। ठीक है, ट्रांजिशन नहीं है, ना पहला है और ना ही दूसरा, जबकि ये क्या है, एक d-block_elements है। इसका कारण भी मैंने आपको बता दिया था कि ट्रांजिशन एलिमेंट्स उसे कहेंगे जिसके पास में जो डी है वह कैसा होगा, इनकम्प्लीट, ठीक है, जिसके पास में डी कैसा होगा, इनकम्प्लीट होगा, उसे हम क्या बोल देंगे, उसे हम बोल देंगे ट्रांजिशन एलिमेंट, ठीक है। जिसमें भी डी फुलफिल्ड भरा हुआ होगा या उसके जितने भी ऑर्बिटल्स हैं और सारे के सारे वे फुलफिल हुए हुए रहेंगे, उसे हम ट्रांजिशन एलिमेंट नहीं कहेंगे, मगर उसे हम d-block कहेंगे। क्यों? d-block की डेफिनेशन क्या थी? d-block, d-block जितने भी हमारे पास में ये एलिमेंट्स निकल के आए थे ये सब वे थे जिनमें जो लास्ट का इलेक्ट्रॉन्स था वो डी सबसेल में एंटर कर रहा था, ठीक है। अगर लास्ट का इलेक्ट्रॉन डी सबसेल में एंटर करेगा तब हम उसे क्या बोल देंगे, d-block_element, ठीक है। तो यहाँ d-block_element की डेफिनेशन हम कल क्लियर कर चुके हैं। फिर बात करते हैं इसकी सीरीज़ की। तो इसकी जो सीरीज़ थी वो कितनी थी, इसकी चार सीरीज थी, सीरीज़ हम इसकी पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो इसकी जो सीरीज थी वो कितनी थी, वो इसकी सीरीज थी चार, ठीक है, ये वाली सीरीज यहाँ से। तो जो पहली सीरीज थी उसे हमने क्या बोल दिया था, उसे हमने बोल दिया था थ्री डी सीरीज़, ठीक है। जो पहली थी उसे हमने क्या बोल दिया था, थ्री डी सीरीज। फिर इसमें एक हमारे पास में दूसरी थी, जो दूसरे नंबर पे थी वह हमारी क्या थी, फोर डी सीरीज थी। फिर तीसरे नंबर पे थी हमारी, तीसरे नंबर पे क्या था, फाइव डी था। फिर बात करेंगे चौथे नंबर पे या फोर्थ पोजीशन पे, तो ये हमारी क्या थी, सिक्स डी सीरीज। और मैंने आपको बड़े प्यार से ये भी बताया था इसे थ्री डी क्यों कहते हैं, इसे फोर डी क्यों कहते हैं, इसे फाइव डी क्यों कहते हैं और इसे सिक्स डी क्यों कहते हैं। याद रखिएगा जिसमें लास्ट का इलेक्ट्रॉन थ्री डी सबसेल में एंटर करेगा उसे हम बोल देंगे थ्री डी एलिमेंट्स, ठीक है। और जो उनकी सीरीज बनेगी जिसमें जितनी भी एलिमेंट्स उसमें आएंगे उन्हें हम क्या बोल देंगे, थ्री डी सीरीज, ठीक है। तो अगर किसी में फोर डी में एंटर करता है लास्ट का इलेक्ट्रॉन फोर डी सीरीज में रख देंगे, फाइव डी में एंटर करता है फाइव डी सीरीज में रख देंगे, और सिक्स डी में एंटर करता है तो सिक्स डी में ही हम उसे रख देंगे। चलिए अब एक मिनट के लिए बात करते हैं हम किसकी, इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन की। तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन हम इनका कल समझ चुके हैं। अब हम इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन से आगे चलते हैं, जो हमारी हेडिंग टू है ऑक्सीडेशन स्टेट। अब हम ऑक्सीडेशन स्टेट को क्लियर कर लेते हैं, ठीक है। पहली हेडिंग हम इसकी पढ़ चुके हैं क्वेश्चन में, जो हमें पहली हेडिंग मिली थी, ठीक है, पहली हेडिंग हमें यही मिली थी इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन, ठीक है। तो इलेक्ट्रॉनिक जो कॉन्फ़िगरेशन था उसे हम क्लियर कर चुके हैं, ठीक है। अब हमारा जो पॉइंट टू है वो है हमारा ऑक्सीडेशन स्टेट। अब जो हम क्लियर करेंगे वो हम क्लियर करेंगे ऑक्सीडेशन स्टेट, ठीक है। <clears throat> तो अब हमें ऑक्सीडेशन स्टेट क्लियर करना है। चलिए देखते हैं ऑक्सीडेशन स्टेट में हमने क्या-क्या इसमें थ्योरी लिखी हुई है। <clears throat> चलिएगा अब हम शुरू कर लेते हैं अपना ऑक्सीडेशन स्टेट। और जो हम ऑक्सीडेशन स्टेट अपना शुरू कर रहे हैं, इसमें हमने लिखा हुआ है एक्सेप्ट द एलिमेंट्स, ठीक है, यहाँ से समझेंगे, except the elements of Z N group they show variable state in this, uh, state. This is because very little difference in the energy of outermost shell and punctuate D sub shell. इसकी हिंदी हम अभी बिल्कुल एकदम बहुत ही क्लियरली समझेंगे, ठीक है, हिंदी भी नहीं छोड़ेंगे। And electron from both the energy levels may be use for bond formation. The less common and unstable oxidation state are given in bracket. ठीक है, अब हम समझते हैं इसे। यहाँ इसने हमसे कहा है except the elements of Z N group, ठीक है, तो हमने जो एक्सेप्ट कर रखे हैं वे केवल जेड एन ग्रुप के ही एलिमेंट्स लिए हुए हैं, ठीक है, तो जेड एन ग्रुप के ही एलिमेंट्स को हम यहाँ सबसे शुरू में देखेंगे, ठीक है। दे शो वेरिएबल स्टेट, ठीक है, ये बदलती हुई स्टेट शो करते हैं। स्टेट का मतलब आप समझ रहे होंगे अवस्था, ठीक है, शो का मतलब प्रदर्शित करने से है और वेरिएबल का मतलब होता है परिवर्तित, ठीक है, तो ये एक परिवर्तित ऑक्सीडेशन स्टेट शो करते हैं। दिस इज बिकॉज, यह होता है क्योंकि वेरी लिटिल डिफरेंस, बहुत ही कम डिफरेंस होता है काय में, in the energy of outer shell, जो सबसे लास्ट की सेल होती है उसकी एनर्जी में, एंड पंक्चुएट डी सब सेल में, और जस्ट उससे जो पहली होती है डी सब सेल में, उससे पहली सेल्स की डी सब सेल में, ठीक है, बहुत ही कम डिफरेंस होता है इनकी एनर्जी में। And electrons from both the energy levels may be use, तो इलेक्ट्रॉन्स जो होते हैं वे दोनों के यूज हो जाते हैं, जो आउटर मोस्ट सेल होती है उसके भी और जो उससे जस्ट पहले की होती है, ठीक है नहीं, ठीक है, जस्ट पहले वाली सेल्स में से भी, लास्ट से पहले भी, ठीक है, और जो बिल्कुल लास्ट की है उसमें से भी, दोनों के इलेक्ट्रॉन यूज हो जाते हैं इसमें। फिर इसके बाद में हमने यहाँ पढ़ा है use for bond formation, bond formation के लिए the less common and unstable oxidation state are given in bracket. इनकी जो कॉमन और अनस्टेबल ऑक्सीडेशन स्टेट्स हैं वे हमने नीचे ब्रैकेट में दी हुई हैं, किस किस टाइप की हो सकती है। चलिए अब अभी इसे इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट हम देख लेते हैं, ठीक है। तो ये हमने यहाँ ऑक्सीडेशन स्टेट इनकी ली हुई है। ये हमारे पास में यहाँ एलिमेंट्स हैं जो हमने इस वाली साइड में ये लिए हुए हैं, और जो बीच में हमने ये दिखा रखे हैं, ये बीच में हमने जो दिखाए हैं वो इनके इलेक्ट्रॉन्स दिखाए हैं, ठीक है। ये हमारे पास में एलिमेंट्स, सब सेल में इलेक्ट्रॉन, और यहाँ हमने दिखाई है इनकी ऑक्सीडेशन स्टेट। तो यहाँ हमने स्कैंडियम एस सी से लिखे जेड एन लिया हुआ है। यहाँ जो हम बार बार बात कर रहे हैं वो हम किसकी बात कर रहे हैं, वो हम बात कर रहे हैं थ्री डी सीरीज की, ठीक है। जो सबसे ज़्यादा जो क्वेश्चन आता है, जो सबसे ज़्यादा पूछा हुआ है, वह थ्री डी सीरीज ही होता है। तो हम सबसे पहले थ्री डी सीरीज की ही बात कर रहे हैं। इसके बाद में हम फोर डी की भी बात करेंगे, फाइव डी और सिक्स डी की भी बात करेंगे। वैसे हमारे जो सिलेबस में है केवल थ्री डी कंप्लीट है और फोर डी और फाइव डी के इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन है, इसके बाद में कुछ नहीं है। फिर भी अगर कुछ होगा तो हम उसे क्लियर कर लेंगे सिक्स डी तक भी। अगर कभी ऐसा होता है आउट ऑफ सिलेबस जाएगा तो हमारा वहाँ से वह क्लियर हो जाएगा। और प्यारे बच्चों, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अगर आपने पहले से सब्सक्राइब किया हुआ है तो आपको बार-बार सब्सक्राइब करने की आवश्यकता नहीं है। वीडियो को लाइक कीजिएगा और अधिक से अधिक शेयर भी करिएगा, ठीक है। फिर इसके बाद में आप देखिएगा इसमें जो हमारे पास में स्कैंडियम है, इसके डी सब सेल में कितना इलेक्ट्रॉन्स होता है, एक, एस में कितने होते हैं, दो, ठीक है। तो ये दोनों के दोनों भी डोनेट कर सकता है और इसे भी डोनेट कर सकता है। तो यहाँ जो इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट आ जाएगी वो कितनी आ जाएगी, प्लस टू और प्लस थ्री। बात करेंगे इसकी तो इसके पास में कितने हैं, दो और दो चार, तो इसकी प्लस चार तक जा सकती है। इसके पास में पाँच है, पाँच तक जा सकती है। इसके पास में कितने हैं, छः, तो इसकी जो मैक्सिमम हो सकती है वो प्लस सिक्स हो सकती है। इसके पास में देखेंगे तो सात हो सकता है, मैक्सिमम प्लस सेवन तक जा सकती है। अब इसकी अगर हम बात करेंगे तो इसके पास में कितने हो जाते हैं, यहाँ आठ हो जाते हैं, मगर ये आठ ऑक्सीडेशन स्टेट शो नहीं करता है, प्लस सिक्स तक शो ये कर देता है, ठीक है। ये देखिएगा दो ये हैं और एक दो तीन चार, ठीक है, चार और दो छः, मैक्सिमम छः हो जाएगी। इसकी बात करेंगे तो आप यहाँ से आराम से पता लगा सकते हैं, दो ये हैं, एक दो तीन, ठीक है, तो कितने होगी, पाँच, मैक्सिमम कितनी हो जाएगी, पाँच। इसकी बात करेंगे तो मैक्सिमम कितनी हो जाएगी, चार हो जाएगी। इस वाले की बात करेंगे तो इसमें से मैक्सिमम वन और टू, और इसकी बात करेंगे तो केवल टू। अगर आपको यहाँ से ऑक्सीडेशन समझ में ना आए कि ये ऑक्सीडेशन कैसे लिखी हुई है, जब आप इसके अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स फिल करेंगे तो आप यहाँ से समझिएगा। जैसे कि देखिएगा इन्हें तो ये यूज कर ही सकते हैं, ठीक है, जितने भी अनपेयर्ड इसके पास में इलेक्ट्रॉन होंगे उतनी इसकी ऑक्सीडेशन स्टेट आ जाएगी। जो भी आपको यहाँ ये एंड वाली सेल में मिले हुए हैं ना, यहाँ फोर एस में, इसमें अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन जोड़ लीजिएगा, मैक्सिमम नंबर प्राप्त हो जाएंगे। जैसे कि ये देखा आपने कि ये दो हैं, ये कितना है तीन, तो मैक्सिमम कितनी होगी, तीन, कम तो होंगी होंगी दो से, ठीक है, उससे कम तो होंगी होंगी। फिर इसके बाद में है एक एक दो और दो चार, तो मैक्सिमम चार होगी, तीन और दो पाँच, मैक्सिमम पाँच होगी। इसकी बात करेंगे तो पाँच और एक छः, मैक्सिमम छः हो जाएगी। इसकी बात करेंगे तो कितनी हो जाएगी, पाँच और दो सात। सात के बाद में जोड़ा बनना शुरू हो गया है तो जोड़े वाले इलेक्ट्रॉन्स हट जाएंगे, बिना जोड़े वाले ही काउंट किए जाएंगे। तो ये कितने हैं हमारे पास में, चार थे, चार और दो छः, इस टाइप से इनकी मैक्सिमम लिख सकते हैं आप। और मिनिमम लगभग सबकी कितनी है, दो। इसकी वन क्यों आई है, क्यों, क्योंकि इसके आउटर सेल में कितना इलेक्ट्रॉन्स था, वन, तो ये एक भी डोनेट कर सकता है, ठीक है। बाकी सबके में कितने थे, दो। जिनके में दो रहेंगे उनकी शुरुआत भी कहाँ से होगी, दो से ही होगी। जिसमें एक आ जाएगा उसकी शुरुआत एक से हो जाएगी, जैसे कि इसमें आ गया है एक, तो इसकी शुरुआत एक से हो जाएगी, ठीक है। तो ये आपको ऑक्सीडेशन स्टेट लिखना भी, याद करना भी अच्छे तरीके से यहाँ से समझ में आ गया होगा। फिर भी अगर आपको कोई प्रॉब्लम है पढ़ने में, समझने में, तो आप मुझे वीडियो के नीचे कमेंट इसमें कर सकते हैं। चलिएगा देखते हैं इसका अगली स्लाइड।
या फिर हमने इसमें समझाया भी है क्या, the relative stability of oxidation state, ठीक है। जो रिलेटिव स्टेबिलिटी है किसकी, ऑक्सीडेशन स्टेट की, वो कैसी कैसी है उसके अब हम यहाँ डिस्कस करने वाले हैं। तो यहाँ हमने लिखा हुआ है the relative stability of oxidation state can also explain on the basis of D zero, D five, D ten, ठीक है। बिल्कुल भी कंप्लीट नहीं है, हाफ कंप्लीट है, फुल कंप्लीट है इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन। जो स्टेबिलिटी स्टेबिलिटी है आयंस की उसे हम समझा सकते हैं डी के आधार पर, ठीक है। अगर डी फुल कंप्लीट है तब भी वह स्टेबल होगा, ठीक है। अगर डी पूर्ण रूप से भरा हुआ है, ठीक है, कंप्लीटली फिल्ड है, तब भी वह स्टेबल होगा। अगर डी हाफ फिल्ड है तब भी वह कैसा होगा, स्टेबल होगा, ठीक है। और अगर डी में कोई इलेक्ट्रॉन्स नहीं है तब भी वह क्या होगा, स्टेबल होगा, ठीक है। ये कंडीशन होती है किसकी, स्टेबल होने की, ठीक है। यहाँ हमने एग्जाम्पल लिया हुआ था, जैसे यहाँ लिखा हुआ था टी आई फोर प्लस, तो इसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन ये है, थ्री डी में भी इलेक्ट्रॉन जीरो है, फोर एस में भी जीरो है, इज मोर स्टेबल देन, ये अधिक स्टेबल होता है किससे, टी आई थ्री प्लस से। यहाँ डी में एक इलेक्ट्रॉन्स होता है, जब यहाँ डी में एक इलेक्ट्रॉन है तो ना तो इसका electronic configuration three D zero है, ना ही थ्री डी फाइव है और ना ही थ्री डी टेन है, ठीक है। स्टेबल केवल इन कंडीशन में ये हो सकता था, तो इसका मतलब ये कैसा है, लेस स्टेबल, और ये कैसा है, मोर स्टेबल। फिर कुछ कंडीशन नीचे भी हमारे यहाँ दी हुई है, जैसे कि ये लिया हमने यहाँ एफ ई थ्री प्लस, इसमें हमने देखा तो थ्री डी कैसा है, हाफ फील्ड, एस में कोई इलेक्ट्रॉन्स नहीं है, इज मोर स्टेबल, ये मोर स्टेबल है किससे, एफ ई टू प्लस से। क्यों, क्योंकि यहाँ डी में कितने हैं, छः इलेक्ट्रॉन्स। भाई मेरे जो अगर हाफ से ज़्यादा हो जाए, हाफ से कम हो जाए, फुल फील्ड से कम रहे, ठीक है, तो ऐसी कंडीशन में जो हमारे पास में जो एटॉमिक ऑर्बिटल्स होते हैं, जो सब सेल्स होते हैं इसके, ठीक है, इनमें जो ये एटॉमिक ऑर्बिटल्स होते हैं डी एस पी, ये स्टेबल नहीं होते हैं। स्टेबल होने के लिए केवल एक ही कंडीशन है, या तो ये हाफ फील्ड हो, ठीक है, या फिर ये कैसे हो, फुल, फुल फील्ड या फिर हाफ फील्ड, ये होने चाहिए। अगर इससे कोई भी और कंडीशन बनती है तो ये स्टेबल नहीं होंगे। तो यहाँ हमने देखा इसमें डी में कितने इलेक्ट्रॉन्स हैं, छः। अब छः इलेक्ट्रॉन्स हैं तो हाफ से ज़्यादा हो गए तो ये कैसा हो जाएगा, लेस स्टेबल हो जाएगा, भले ही इसके पास में इलेक्ट्रॉन्स ज़्यादा हैं, ठीक है। ऐसे ही हमारे पास में है C U plus, C U plus का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन देखेंगे तो डी कितना है, कंप्लीटली फिल्ड है, three D ten, is more stable, ये अधिक स्टेबल होता है किससे, सी यू टू प्लस से। क्यों, क्योंकि सी यू टू प्लस में थ्री डी नाइन बनता है। अब जो थ्री डी नाइन है तो थ्री डी नाइन को आप समझ सकते हैं, ठीक है, सॉरी थ्री डी नाइन बनेगा, तो जो थ्री डी नाइन होता है वो कम्प्लीटली ना तो फिल्ड है, ना ही हाफ फिल्ड है, और ना ही डी में जीरो इलेक्ट्रॉन्स है। कितने हैं, नाइन है, थ्री डी नाइन। तो इस कंडीशन में क्या होगा, जब डी में नाइन इलेक्ट्रॉन्स होंगे तो ये कैसे हो जाएगा, लेस स्टेबल हो जाएगा किससे, जिसके पास में दस इलेक्ट्रॉन्स हैं। तो ये आपको सही से समझ में आ गया होगा। चलिए अब देखते हैं अगली स्लाइड। अब हमारी अगली हेडिंग है फॉर्मेशन ऑफ कलर्ड साल्ट, ठीक है।
जो <clears throat> कलर साल्ट ये बनाते हैं कौन, Transition Metals, वो किस टाइप से बना देते हैं, किस कारण से बनाते हैं, कैसे बनाते हैं, ठीक है। तो अब हमारी जो हेडिंग है वो हमारी हेडिंग है फॉर्मेशन ऑफ कलर्ड साल्ट, ठीक है। अब इसे पढ़ना शुरू करते हैं। Most of the transition metals compound, जो अधिकतर Transition Metals कंपाउंड होते हैं वे कैसे होते हैं, ionic as well as covalent, ठीक है। तो उनमें जो बॉन्ड बनते हैं अधिकतर वे कैसे होते हैं, आयनिक होते हैं या फिर कैसे होते हैं, कोवेलेंट। और coloured both in solid state, solid state में ये कैसे होते हैं, कलर्ड होते हैं, एंड इन एक्वस सॉल्यूशन, और एक्वस सॉल्यूशन में भी यहाँ हमने लिखा हुआ भी यही है, आर कलर्ड बोथ इन, ठीक है, ये कलर्ड होते हैं दोनों में। कब, जब स्टेट कैसी होगी हमारी, सॉलिड भी होगी और कैसी होगी, एक्वस होगी, दोनों की दोनों कंडीशन में क्या हो जाएंगे ये हमारे <clears throat> दोनों की दोनों कंडीशन में जो हमारे एटम्स होंगे, जो आयंस होंगे हमारे मेटल्स, ट्रांजिशन मेटल कंपाउंड होंगे, वे हमारे कैसे हो जाएंगे। इसमें लिखा हुआ है colour is due to the presence of incomplete subshell, ठीक है। जो हमारे पास में कलर आता है वह कलर किस कारण से आता है, ठीक है। अब हम इसका कलर देखेंगे, ठीक है, हमने यहाँ लिखा हुआ है वो किस कारण से आता है, वो आता है इनकम्प्लीट डी सब सेल की वजह से, ठीक है, इनकम्प्लीट डी सब सेल की वजह से, ठीक है। When the anion approach the transition metal ion, the d orbitals do not remain degenerate, that is they do. अगले पेज पे पढ़ेंगे, मैं आपको यहाँ समझा देता हूँ। यहाँ लिखा हुआ है colour is due to the presence of incomplete subshell, जो कलर होता है उसका कारण है इनकम्प्लीट डी सबसेल, ठीक है, अपूर्ण डी सबसेल, जो इसके पास में डी कक्षा का है उसका अपूर्ण होना ही क्या है, रंग का कारण है। जो ये रंग दिखाते हैं Transition Metal compounds या Transition Metals आयंस जो रंग देते हैं उसका कारण है डी सबसेल का इनकम्प्लीट होना, ठीक है। When the anion, जब एनायन अप्रोच पहुंचता है the transition metal ion, transition metal ion के पास में, द डी ऑर्बिटल, जो डी ऑर्बिटल है डू नॉट रिमेन, ठीक है, बना नहीं रहता है, वो कैसा हो जाता है, degenerate, that is they do split, वो क्या हो जाता है, स्प्लिट हो जाता है, किसमें, टू पार्ट्स में, टी टू जी में और ई सी में। देखिएगा अगली स्लाइड पे आपको दिखाई देंगे। They do have not same energy, they split, वह स्प्लिट हो जाता है और उसके जो डी ऑर्बिटल्स हैं वे सेम एनर्जी नहीं रखते हैं, स्प्लिट्स हो जाते हैं। काय में, एक तो हो जाता है हमारे पास में टी टू जी में और दूसरा हमारे पास में हो जाता है ई जी में, ठीक है। ये दो पार्ट्स होंगे, एक टी टू जी और दूसरा ई जी, दो एनर्जी लेवल हमारे बन जाते हैं, ठीक है। वन विद लोअर एनर्जी, एक की एनर्जी कैसी होती है, कम होती है, एक कम एनर्जी के साथ रहता है, and outer with how high energy, ठीक है, और दूसरा कैसा होता है, हाई एनर्जी के साथ में। दिस इज क्रिस्टल स्प्लिटिंग, इसे हम क्या बोल देते हैं, क्या कहलाता है, this is called crystal splitting, ठीक है, इसे हम क्रिस्टल स्प्लिटिंग भी कह देते हैं, क्रिस्टलीय विखंडन, ठीक है। आपने पढ़ा होगा कभी क्रिस्टलीय विखंडन ट्वेल्थ क्लास में, तो इसे हम क्या बोल देते हैं, crystal splitting. The amount of energy required for D D electron transition is very small, ठीक है। डी डी इलेक्ट्रॉन ट्रांजिशन के लिए जितनी एनर्जी की आवश्यकता होती है वह अमाउंट बहुत ही कम होता है, छोटा होता है, स्मॉल, एंड इज एब्जॉर्ब्ड, और ये एब्जॉर्ब हो जाता है फ्रॉम द विजुअल रीजन, ठीक है। जब हम इसे देखते हैं विजुअल रीजन में, इसके कारण ही ये हमें दिखाई देते हैं, ठीक है, फ्रॉम द विजुअल रीजन, ठीक है। The colour and other configuration of some of ion of three D transition series are as follows. The जो कलर है किसका, आउटर कॉन्फ़िगरेशन के कारण कुछ आयंस का थ्री डी ट्रांजिशन सीरीज का, ठीक है, वो नीचे दिया गया है। चलिए अब एक बार हम इसका कलर भी देख लेते हैं किस टाइप का इनका कलर होता है। तो यहाँ हम देखेंगे हमने जितने भी यहाँ लिए हुए हैं सबका चार्ज कितना है, स्कैंडियम पे चार्ज कितना आया हुआ है, थ्री प्लस आया हुआ है। तो स्कैंडियम को एक बार ध्यान से देख लेंगे, स्कैंडियम का चार्ज कितना है, थ्री प्लस है, ठीक है। टी आई पे फोर प्लस है, टाइटेनियम, वेनेडियम, फिर vanadium, chromium, manganese, iron, cobalt, nickel, copper, copper और जिंक, ये हमने बना रखे हैं, ठीक है। दो चार्ज वाले भी ले रखे हैं। अगर स्कैंडियम में इलेक्ट्रॉन्स कितने होंगे, प्लस थ्री होंगे, तो इस कंडीशन में इसके पास एक इलेक्ट्रॉन्स आ जाएगा, सॉरी नहीं आएगा, कोई इलेक्ट्रॉन्स नहीं आएगा, तो ये कैसा हो जाएगा, कलरलेस हो जाएगा। टी आई फोर प्लस की बात करेंगे, इस कंडीशन में इसके पास में भी डी में कोई इलेक्ट्रॉन्स नहीं रहेगा, फिर कलरलेस हो जाएगा। वी आई थ्री प्लस की बात करेंगे, डी में दो इलेक्ट्रॉन्स होंगे, कलरफुल हो जाएगा। याद रखिएगा ग्रीन कलर का हो रहा है। अगर डी में इलेक्ट्रॉन्स कितने हो जाते हैं, जीरो, यहाँ लिख के समझाता हूँ, ठीक है। याद रखिएगा अगर डी में इलेक्ट्रॉन्स कितने हो जाते हैं, जीरो, तब कलरलेस हो जाएगा ये। डी में इलेक्ट्रॉन्स हो जाते हैं टेन, तब भी कलरलेस हो जाएगा। और अगर डी में इलेक्ट्रॉन्स हो जाते हैं पाँच, तो याद रखिएगा ये, ये लाइट कलर के होंगे, ठीक है। इनका जो कलर कैसा होगा वो कैसा होगा, लाइट कलर, ठीक है। इस टाइप से ही हमने लिखे हुए हैं। यहाँ हमने बनाया डी में जीरो कलरलेस, डी में तीन वॉयलेट, डी में पाँच लाइट पिंक, पाँच होते ही कैसा हो गया देखिएगा लाइट पिंक। छः के बाद में कैसा हो जाएगा ग्रीन, सात के बाद में कितना हो जाएगा पिंक, अगर आठ होगा इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन फिर ग्रीन हो जाएगा, टेन होगा कलरलेस हो जाएगा, नाइन पे ब्लू हो जाएगा और टेन पे फिर दोबारा से क्या हो जाएगा कलरलेस। अब आप एक चीज़ और समझिएगा, अगर हमारे पास में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स सेम आ जाए इनमें, ठीक है, जो अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं अगर वे कैसे हो जाएंगे, सेम। यदि अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स कैसे हैं, सेम, तब उनका कलर भी कैसा होता है, सेम होगा, ठीक है, याद रखिएगा कलर भी कैसा होगा उनका, सेम होगा। हम यहाँ बात करेंगे किसकी, यहाँ हमारे पास में कितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं, जब डी में दो हैं तो दो ही अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स होंगे, तो कलर कैसा हो गया है, ग्रीन, ठीक है। तो अब आप आ जाइए जिसके पास में डी में आठ इलेक्ट्रॉन्स हैं, ठीक है, तो इसके पास भी दो ही अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं, तो इसका भी कलर कैसा हो जाएगा, ग्रीन हो जाएगा। यहाँ हम बात करेंगे किसकी, इसकी, ठीक है, इसका रंग कैसा है, वॉयलेट। डी में कितने अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स हैं, थ्री, तो इसका रंग कैसा आ रहा है, वॉयलेट आ रहा है। हम बात कर रहे हैं किसकी, डी सेवन की, तो इसका कलर कैसा आ रहा है, पिंक आ रहा है। पिंक में और वॉयलेट में कोई ज़्यादा डिफरेंस नहीं होता है, अगर आप देखेंगे तो लगभग आपको एक जैसे से ही लगेंगे, ठीक है। फिर बात आती है किसकी, पाँच की, पाँच पे कैसा आ जाएगा, लाइट पिंक। छः है तो छः में कितने आ जाएंगे, इसके पास में चार आ जाएंगे, तो इसका कलर कैसा आ रहा है यहाँ, इसका भी ग्रीन ही आ रहा है। और अगर नाइन होंगे तो इसमें केवल एक ही अयुग्मित इलेक्ट्रॉन्स होगा, तो इसका कलर कैसा आ जाएगा, ब्लू आ जाएगा। तो इसे आप इस तरीके से याद कर सकते हैं। कुछ तो आपको बहुत ही आसानी से याद हो जाएंगे, जैसे कि बहुत सारों में क्या है, जीरो है, इसमें भी जीरो, इसमें भी जीरो, इसमें जीरो, फिर इसके बाद में ये दस वाला है, ये दस वाला, तो पाँच तो हमें ऐसे याद हो गए, one two three four five, पाँच तो ऐसे याद हो जाएंगे इनमें से, जिनमें क्या है, जो क्या है, कलरलेस। अब हमें एक याद है किस पे, कि केवल एक पे ही पाँच आ रहा है, जिस पे पाँच आ रहा है वो कैसा है, लाइट पिंक। अब हमने याद कर लिया, अगर किसी में दो आएगा, ठीक है, अगर किसी में अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन्स का नंबर कितना आएगा, टू आएगा, तो हमसे क्या बोल देंगे, ग्रीन बोल देंगे, ठीक है। तो एक इसमें दो है अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन, और इसका बात करा तो इसमें भी कितने हैं, दो। इसके बाद में बचे ही ज़्यादा कहाँ है, कोई ज़्यादा बचे ही नहीं है। ये तीन वाला बच गया और ये सात वाला, इसे याद रखिएगा, ये वॉयलेट, तो ये कैसा है, पिंक, और ये आपने याद कर ही लिया था लाइट पिंक। तो यहाँ से इसे आप आराम से आसानी से याद कर सकते हैं। चलिएगा देखिएगा इसके बाद में अगली स्लाइड में हमने क्या लिया हुआ है। अब हम इसकी फोर्थ हेडिंग पढ़ना शुरू करते हैं। फोर्थ हेडिंग हमारे पास में है कॉम्प्लेक्स साल्ट फॉर्मेशन। अब हम क्या पढ़ेंगे इसमें, कॉम्प्लेक्स साल्ट फॉर्मेशन पढ़ेंगे। चलिए पढ़ते हैं। Transition metals from complex because, जो Transition Metals होते हैं वे कॉम्प्लेक्स बनाते हैं। क्यों बनाते हैं, पहले नंबर पे देखिएगा इसमें दे हैव स्मॉल साइज, इनका साइज कैसा होता है, स्मॉल होता है, ठीक है। स्मॉल आकार, छोटा आकार होने के कारण, स्मॉल साइज होने के कारण ये क्या काम करते हैं, कॉम्प्लेक्स आयन बनाते हैं या कॉम्प्लेक्स कंपाउंड बनाते हैं। फिर इसके बाद में इसका दूसरा रीजन भी समझिएगा, they have large effective nuclear charge, और जो इनका जो न्यूक्लियर, चलिएगा देखिएगा इसमें, इसके बाद में हमारे पास में है इसका third point, they have vacant d orbitals, और ये क्या रखते हैं, खाली डी कक्षक भी रखते हैं, ठीक है। इनके पास में डी ऑर्बिटल्स कैसे होते हैं, वैकेंट, वैकेंट का मतलब खाली से है, इनके पास में खाली डी ऑर्बिटल्स भी होते हैं। और ये सारे ही कारण हैं इनके किसका, कॉम्प्लेक्स साल्ट फॉर्मेशन का, ठीक है, या कॉम्प्लेक्स आयन फॉर्मेशन या कॉम्प्लेक्स कंपाउंड फॉर्मेशन का, ठीक है। अब पढ़ते हैं इसके थ्योरी जो हमने यहाँ लिखी हुई है। Since the central metal atom is surrounded by the neutral molecules, इनमें जो सेंट्रल मेटल एटम होता है वो सराउंडेड होता है, घिरा होता है by the neutral molecules, neutral molecules के द्वारा और अनायन के द्वारा, ठीक है, या अनायन के द्वारा। जो इस प्रकार के जो कंपाउंड होते हैं जिनकी हम बात कर रहे हैं, किसकी, कॉम्प्लेक्स की, ठीक है, ये हम क्या लिख रहे हैं इसमें, कॉम्प्लेक्स साल्ट। जो कॉम्प्लेक्स साल्ट होते हैं इनमें जो इस टाइप के हमारे कंपाउंड्स होते हैं इनमें जो हमारे पास में सेंट्रल मेटल होता है वो घिरा होता है किससे, वो घिरा होता है न्यूट्रल मॉलिक्यूल से या फिर एनायन से, और जिन्हें हम क्या बोल देते हैं, लिगैंड, ठीक है, जिन्हें हम क्या बोल देंगे, लिगैंड। और सेंट्रल मेटल को कैसे दिखाएंगे, एम से, एम फोर मेटल से, ठीक है। ये क्या कहलाएंगे हमारे, द न्यूट्रल मॉलिक्यूल्स और अनायन आर कॉल्ड, ये कहलाते हैं हमारे लिगैंड, ठीक है नी, are called ligand is called coordination number, ठीक है। और ये कहलाएंगे हमारे क्या, कोऑर्डिनेशन नंबर्स, ठीक है। जो लिगैंड्स हैं कोऑर्डिनेशन नंबर अलग से निकल जाएगा, याद रखिएगा, ये हमारे क्या कहलाएंगे, लिगैंड, ठीक है नी। और यहाँ की कोई लाइन मिसिंग होगी मैं आपको बता देता हूँ। जो नंबर्स ऑफ लिगैंड होता है वह कहलाता है क्या, कोऑर्डिनेशन नंबर, ठीक है। यहाँ हमने लिखा हुआ है ना आर कॉल्ड लिगैंड, तो इसके बाद में एक लाइन आनी चाहिए थी यहाँ, वह लाइन, लाइन आनी चाहिए थी यहाँ, the number of coordinate bond, ठीक है, the number of coordinate bond, ठीक है, बॉन्ड इज कॉल्ड, ठीक है, इज कॉल्ड कोऑर्डिनेशन नंबर। जो नंबर्स होता है काहे का, कोऑर्डिनेट बॉन्ड का, वही हमारा क्या कहलाता है, कोऑर्डिनेशन नंबर। चलिएगा अब अगली स्लाइड में चलते हैं। देखिएगा अगली स्लाइड में हमने क्या लिखा हुआ है, यहाँ हमने लिखा हुआ है d-block_elements have a nice tendency. जो d-block_elements होते हैं इनकी बहुत ही एक अच्छी टेंडेंसी होती है, एक प्रवृत्ति होती है टू फॉर्म बनाने की, कॉम्प्लेक्स, कॉम्प्लेक्स को बनाने की, इज ड्यू टू, इसका कारण है क्या, the presence of small highly charge, इसका कारण है, ठीक है, अति सूक्ष्म अधिक चार्ज, ठीक है, जो छोटा और अधिक चार्ज है, चार्ज आयन, जो इनके पास में आयन होता है वह कैसा होता है, साइज में स्मॉल होता है और कैसा होता है, हाईली चार्ज होता है, विद वैकेंट ऑर्बिटल्स, ठीक है, वैकेंट ऑर्बिटल्स के साथ में, खाली डी कक्ष के साथ में, to accept lone pair, lone pair को एक्सेप्ट करने के लिए of electrons donated by other atom और ग्रुप्स, ठीक है, और ग्रुप्स या आयन के द्वारा दिए गए इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट करने के लिए जो पहले से क्या होता है, खाली होता है। तो यहाँ आपको समझ में आ गया होगा d-block_elements का कॉम्प्लेक्स बनाने का जो कारण है वह यह है कि जो d-block_elements होते हैं, जो d-block metals होते हैं, जो transition metals होते हैं, इनके पास में पहली बात तो वैकेंट डी ऑर्बिटल्स होते हैं, ये साइज में छोटे होते हैं और हाईली चार्ज होते हैं, ठीक है। इनका जो चार्जड है वो चार्ज कैसा है, बहुत ही ज़्यादा है, चार्ज बहुत ज़्यादा है, तो ये हाईली चार्ज होते हैं।
और साइज कैसा होता है इनका, छोटा होता है, वैकेंट डी ऑर्बिटल इनके पास में होते हैं। तो वैकेंट डी ऑर्बिटल्स में तो ये लोन पेयर ऑफ इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट कर लेते हैं, ठीक है, और हाईली चार्ज होने के कारण इलेक्ट्रॉन को एक्सेप्ट भी करेंगे, अट्रैक्ट करेंगे। इसका एग्जाम्पल यहाँ हमने लिया हुआ है इसमें F E C N six four minus. तो यहाँ हमने एक लिया हुआ है F E C N six four minus, एक एग्जाम्पल हमने यहाँ लिया है। चलिए इसे कंसिडर करते हैं। Let us consider the case of F E C N six four minus. अब हमने यहाँ एक लिया हुआ है F E C N six four minus ion. In this complex ion, इस कॉम्प्लेक्स आयन में सबसे पहले हमें पता लगाना पड़ेगा कि सेंट्रल मेटल आयन कौन सा है। तो यहाँ जो सेंट्रल मेटल आयन है वह कौन है, आयरन, ठीक है। Iron, iron is present as F E two plus whose electronic configuration is, जिसका इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन कुछ इस प्रकार से है जैसे कि हमने दिखाया है, ठीक है। जब ये अपनी ग्राउंड स्टेट, ग्राउंड स्टेट में होगा तो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन इस टाइप का होगा, और जब ये अपनी एक्साइटेड स्टेट में चला जाएगा तो दो इलेक्ट्रॉन को डोनेट कर देगा, और इसके जो बाद के जो ये एस वाले हैं तो इसके इलेक्ट्रॉन्स चले जाएंगे, और यहाँ कितना रह जाएगा इसमें जीरो इलेक्ट्रॉन्स, अर्थात इसमें कोई भी इलेक्ट्रॉन्स इसका इस समय नहीं होगा, ठीक है। चलिएगा एक बार इसका स्ट्रक्चर भी देख लेते हैं, ये हमने किस टाइप से बनाया है। तो हमने यहाँ एफ ई को दिखाया है कहाँ, ग्राउंड स्टेट में। तो यहाँ हमारा इसमें लिख देंगे हम क्या, F E in ground state, ठीक है। तो यहाँ जो हमने शुरू में समझाया है ये हमने इसकी ग्राउंड स्टेट समझाई है, F E in ground state, ठीक है, या ground state of F E ऐसे लिखा हुआ होगा यहाँ। थ्री डी में जितने इलेक्ट्रॉन्स हैं उन्हें भर लीजिएगा, फोर एस में जितने इलेक्ट्रॉन्स हैं उन्हें भरिएगा, फोर पी पहले से ही बनाया हुआ है हमने, क्यों, क्योंकि जब लिगेंड आके इससे जुड़ेंगे तो वो इलेक्ट्रॉन का जोड़ा डोनेट करेंगे, उनके लिए हम पहले से ही वैकेंट सेल्स, वैकेंट ऑर्बिटल बना लेते हैं। अब आप बात करेंगे थ्री डी की, फोर एस की, कि आपने थ्री डी और फोर एस की क्यों बनाया है। तो प्यारे बच्चों केवल वही हम बनाएंगे जो एंड में खाली होंगे। जैसे कि हमने इसमें लास्ट में पढ़ा था थ्री डी सीरीज वाले में, तो हमने इसमें पढ़ा था three S two, three P six, फिर थ्री डी पढ़ा था, ठीक है। तो ये दोनों तो कंप्लीट थे हमारे, three D, three S two, three P six, खाली कौन था, केवल थ्री डी, और जो लास्ट की सेल थी फोर एस वाली, ठीक है, उसमें इलेक्ट्रॉन घट बढ़ रहे थे, तो हम केवल उन्हें लेंगे जो लास्ट में होंगे, ठीक है, जो खाली होंगे, जिनमें जगह होगी इलेक्ट्रॉन्स की, तो हम केवल लास्ट वाले ही बनाएंगे थ्री डी, फिर फोर एस, और हमने एक फोर पी एक्स्ट्रा में बना के चल दिए हैं शुरुआत में ही। ऐसा समझिएगा हम हाथ में लड्डू लेके चल रहे हैं, अगर ज़रूरत पड़ेगी तो खिला देंगे। अब यहाँ बात करिएगा इसकी थ्री डी की, तो इस थ्री डी में हमने क्या काम करा, फिर दोबारा से हमने देखा कि जब एफ ई टू प्लस बन जाएगा तो इलेक्ट्रॉन किसके जाएंगे, तो पहले इलेक्ट्रॉन किसके चले गए हैं, फोर एस के, और थ्री डी में अभी इलेक्ट्रॉन्स वैसे के वैसे ही बचे हुए हैं। तो यहाँ जो हमारे पास में इससे जो लिगेंड जुड़ा हुआ है वो कौन जुड़ा है, सी एन। सी एन एक स्ट्रॉन्ग लिगेंड है, जब स्ट्रॉन्ग लिगेंड इससे आगे जुड़ेगा तो जो इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन होगा, जो इलेक्ट्रॉन्स हमें भरने होंगे वो भरे जाएंगे हुंड के नियम के विपरीत, अपोजिट टू हुंड्स लॉ, ठीक है। इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन उल्टा हो जाएगा, हुंड के नियम के विपरीत हो जाएगा, ठीक है। तो हमने यहाँ देखा तो ये कितने इलेक्ट्रॉन्स थे हमारे पास में, छः थे, दो तीन चार पाँच छः। तो अब हम इन्हें हुंड के नियम के विपरीत भरेंगे, one two three four five six, बाद के सभी क्या हो जाएंगे इसमें खाली। तो ये जो बाद के खाली हुए हैं इन सब में जो लोन पेयर है वह अपना एक इलेक्ट्रॉन का जोड़ा डोनेट कर देगा, lone pair of electron donate कर देगा कौन, लिगेंड, ठीक है। तो इसने क्या काम करा यहाँ, अपने छः lone pair of electrons donate कर दिए हैं, जो किस किस में भरे हुए हैं, किस किस वैकेंट ऑर्बिटल्स में भरे हुए हैं। दो डी के यूज़ हो गए हैं वैकेंट ऑर्बिटल्स, एक एस का यूज़ हुआ है और तीन किसके यूज़ हुए हैं, पी के। तो इसका हाइब्रिडाइजेशन भी इसी टाइप से हम लिखेंगे जिसमें हाइब्रिडाइजेशन है। डी के कितने यूज हुए हैं, दो, तो डी के ऊपर दो लगा देंगे, एस का एक यूज हुआ एक ही रहने देंगे, एस में होता भी जनरली एक ही है। पी के कितने यूज हुए हैं, तीन, तो पी पे कितना लिख देंगे, तीन। तो हमारे पास में जो हाइब्रिडाइजेशन हो जाएगा वो कौन सा हो जाएगा, D two S P three hybridization, ठीक है। इनर ऑर्बिटल ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है ये, क्यों, क्योंकि इसमें अंदर का डी ऑर्बिटल्स यूज हुआ है, तो इसे हम क्या बोल देंगे, इनर ऑर्बिटल ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स, ठीक है। डाईमैग्नेटिक है, लो स्पिन है। लो स्पिन की कंडीशन मैंने आपको बताई थी। लो स्पिन जो डिपेंड करता है वो डिपेंड करता है किस पे, लिगेंड पे। अगर लिगेंड कैसा होगा, स्ट्रॉन्ग होगा, लिगेंड कैसा होगा, स्ट्रॉन्ग, तो स्पिन कैसा होगा, लो। कैसा स्पिन करेगा वो, लो। अगर लिगेंड कैसा होगा, वीक होगा, ठीक है, तो स्पिन कैसा करेगा, हाई करेगा। मगर याद रखिएगा यहाँ हमारे पास में जो है वो कैसा है, स्ट्रॉन्ग लिगेंड है, तो स्पिन कैसा होगा, लो होगा। डाईमैग्नेटिक है, डाईमैग्नेटिक क्यों है, देखिएगा हर किसी का जोड़ा बना हुआ है। जब हर किसी का जोड़ा बना हुआ है तो ये कैसा हो जाएगा, डाईमैग्नेटिक हो जाएगा, प्रतिचुंबकीय हो जाएगा, ठीक है। अब पढ़ते हैं हम इसका अगला एग्जाम्पल। जो दूसरा एग्जाम्पल है, ये दूसरा एग्जाम्पल हमारे पास में है C R N H three का होल सिक्स थ्री प्लस वाला, ठीक है। ये हमारे पास में दूसरा एग्जाम्पल है इसका, जो आपको स्क्रीन पे दिखाई दे रहा है, ठीक है, थ्री प्लस वाला। तो इसमें हमने क्या काम करा, इसमें भी हमने देखा क्या क्या कंडीशन, इसे भी हम कंसिडर कर लेते हैं। तो इस वाले केस में जो हमारे पास में सेंट्रल मेटल है वह कौन है, हमारे पास में सी आर है, जो लिगेंड है वह कौन है, एन एच थ्री है, जो डोनर एटम है वह कौन है, एन है, ठीक है। तो सबसे पहले हम क्या काम करेंगे, इसमें सी आर का इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन लिख लेंगे, कुछ इस टाइप का होता है। जब सी आर थ्री प्लस बनाएंगे तो एक इलेक्ट्रॉन से हमें इसका भेजना पड़ जाएगा और दो चले जाएंगे इसमें से। तो अब फोर एस में इलेक्ट्रॉन्स कितने रह गए हैं, जीरो, और डी के भी दो इलेक्ट्रॉन्स यहाँ से चले गए हैं। फिर पहले की तरह हम बना देंगे इसकी क्या, ग्राउंड स्टेट, एक्साइटेड स्टेट और फॉर्मेशन ऑफ कॉम्प्लेक्स, ठीक है। तो ground state of C R, C R की ग्राउंड स्टेट कैसी होगी, जैसी आपको ये शुरू में दिखाई दे रही है, लगभग इस टाइप की हमारी हो जाएगी ये वाली, ठीक है, जो हमें शुरू में ये दिखाई दे रही है।
ठीक है, ये वाली हमारी शुरू की हो जाएगी ग्राउंड स्टेट ऑफ सी आर। ये तो डी में कितने इलेक्ट्रॉन्स थे, पाँच थे, एस में कितना था, एक, तभी हमने भर दिए हैं। फिर इसके बाद में सी आर थ्री प्लस बना था, एक्साइटेड स्टेट बनी थी, तो एक्साइटेड स्टेट में डी में कितने रह गए थे, तीन, एस में कोई नहीं था, पी हमने एक्स्ट्रा में बना रखा है। ठीक है, अब हमने क्या देखा, सी आर से कौन जुड़ा हुआ है, एन एच थ्री। ठीक है, तो एन एच थ्री कोई स्ट्रॉन्ग लिगेंड नहीं है, वीक लिगेंड है, तो इस कंडीशन में क्या होगा, जो बैक बॉन्डिंग होगी वह नहीं होगी, इलेक्ट्रॉन्स हुंड के नियम के अनुसार ही भरेंगे। ठीक है, अकॉर्डिंग टू हुंड्स रूल। हमने देखा इलेक्ट्रॉन्स जैसे थे हुंड के नियम के अनुसार भरे तो शुरू के तीन में भर गए, फिर इसके बाद में सारे के सारे खाली रह गए हैं। इस कंडीशन में एन एच थ्री क्या काम करता है, अपना एक डोनर एटम देता है और एक वैकेंट डी ऑर्बिटल्स को फिल कर लेता है। ये, ये तो यहाँ हमने देखा डी के कितने भरे हैं, दो, तो डी के ऊपर दो लिख देंगे, एस का एक भरा है, पी के कितने भरे हैं, तीन भरे हैं, तो यहाँ कितना जाएगा D two S P three, तो hybridization D two S P three है। ये देखिएगा जब वीक लिगेंड है तो वीक लिगेंड के लिए कैसा जाएगा, ये लो स्पिन आ जाएगा। ठीक है, लो स्पिन। अब हमने यहाँ लिखा हुआ है इसमें पैरामैग्नेटिक। पैरामैग्नेटिक का मतलब क्या होता है भाई, पैरामैग्नेटिक का मतलब होता है, अगर हिंदी में बात करेंगे तो प्रतिचुंबकीय बोल देते हैं इसे हम। ठीक है, ये कैसा होता है, प्रतिचुंबकीय होता है, अर्थात चुंबकीय गुण इसके अंदर होता है। इनर ऑर्बिटल ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है ये भी, क्यों, क्योंकि इसमें भी अंदर का डी कक्षक यूज हुआ है और ये कैसा है, एक ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है। ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स आपने पढ़ेंगे, ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स की जो ज्यामिति होती है, जो स्ट्रक्चर होता है इसका, वो कुछ इस टाइप का होता है। ठीक है, कितने लिगेंड जुड़े हुए हैं इसके साथ में, छः, तो ये कैसा है, ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है, वन टू थ्री फोर फाइव और ये सिक्स, इस टाइप का है। तो ये भी कैसा है, ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स है। आज की वीडियो में इतना ही। वीडियो आपको कैसी लगी है कमेंट करना ना भूलिएगा, वीडियो के नीचे कमेंट जरूर कीजिएगा, वीडियो को लाइक कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। और अगर आपके पास में आपके और दोस्त हैं जो B.Sc chemistry पढ़ना चाहते हैं, B.Sc की जो chemistry है इनऑर्गेनिक chemistry पढ़ना चाहते हैं या ऑर्गेनिक पढ़ना चाहते हैं या फिजिकल पढ़ना चाहेंगे कभी भविष्य में, तो क्योंकि मैं लगातार बैच पढ़ाता रहूँगा, तो उन्हें भी आप इस वीडियो को शेयर कीजिएगा, ठीक है, और वीडियो को दिखाइएगा। Thank you.